नमस्कार, इंडिया न्यूज एंटरटेनमेंट देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। बॉलीवुड के बादशाह shahrukh khan बीते काफी दिनों से अपनी अपकमिंग फिल्म Pathan को लेकर लगातार चर्चा में बने हुए हैं। इस फिल्म को लेकर लगातार विवाद भी जारी है। फिल्म के गाने बेशरम रंग पर काफी तमाशा देखने को मिल भी चुका है। हालांकि Pathan का ट्रेलर जब से सामने आया है, shahrukh khan का नाम एक बार फिर से सभी की जुबान पर है। Pathan 25 जनवरी को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। रिलीज से पहले शाहरुख अपनी फिल्म का प्रमोशन भी कर रहे हैं। इसी बीच यश राज फिल्म्स ने अपने ट्विटर अकाउंट पर shahrukh khan का एक इंटरव्यू शेयर किया है। इस इंटरव्यू में किंग खान कई खुलासे और फिल्म से जुड़े सवालों के जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में shahrukh khan ने बताया है कि Pathan के जरिए उनका 32 साल का सपना पूरा हो रहा है। दरअसल shahrukh khan है कि वो इंडस्ट्री में एक्शन हीरो बनने आए थे, लेकिन हुआ बिल्कुल उल्टा। एक्शन हीरो की जगह वो रोमांटिक हीरो बन गए। एक्टर ने कहा कि वो एक्शन हीरो बनना चाहते थे। हालांकि उन्हें DDLJ बेहद पसंद है। उन्हें राहुल और राज वो सभी स्वीट लड़के अच्छे लगते हैं, लेकिन उन्हें हमेशा लगता था कि वो एक एक्शन हीरो होते तो उनके लिए ये सपने के सच होने जैसा होता। इसके अलावा सुपरस्टार ने अपने दोनों को एक्टर्स दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम की काफी तारीफ भी की है। शाहरुख ने कहा कि बेशरम रंग के लिए दीपिका जैसा ही कोई चाहिए था जो एक्शन भी कर सके। दीपिका के लिए शाहरुख ने आगे कहा कि वो एक्शन के लिए काफी टफ है, वो एक्शन सीन्स में मुझसे भी टफ है। वहीं जॉन अब्राहम की भी किंग खान ने जमकर तारीफ की है। उनके साथ काम करके वो बेहद खुश हैं। Pathan के जरिए शाहरुख एक बार फिर से धमाकेदार कमबैक करने जा रहे हैं। इस फिल्म से मेकर्स के साथ साथ फैंस को भी काफी उम्मीद है। अब फिल्म रिलीज होने के बाद पता चल ही जाएगा कि इस फिल्म को जनता का कितना प्यार मिल रहा है। एंटरटेनमेंट से जुड़े ऐसे तमाम खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज एंटरटेनमेंट। धन्यवाद।